दे ट्री हाउस पेपा और जोज दादी और दादा पिक को मिलने आए हैं दादी पिक दादी एक हलो मेरे प्यारी बच्चो घर में अंदर आने से पहले जूते निकालो जी दादी पेपा जोज देखो मैंने क्या बनाया छोटे पर्दे ये छोटे पर्दे क्यों बनाये दादी ये एक सप्राइज है तुम्हें देखना है दादा पिक ने बगीचे में तुम्हारे लिए क्या बनाया है जी दादी दादा पिक दादा एग हलो पेपा और जोज देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या बनाया है एक ट्री हाउस एक ट्री हाउस जोज और मेरे लिए और ये चोटे पर्दे तुम्हारे ट्री हाउस के लिए पेपा और जोज को उनका ट्री हाउस बहुत पसंद आया थैंक्यू दादी पेग थैंक्यू दादा पेग पहले अंदर कौन जाना चाहेगा मैं, मैं तो फिर चलो अपने ट्री हाउस में जाने से पहले मुझे अपने गंदे जूते उतारने हूंगे मैं अपने ट्री हाउस में हूँ मैं अपने ट्री हाउस में हूँ जोर्ज, क्या तुम्हें भी ट्री हाउस में जाना है? बताओ कौन है? जोर्ज नाम का एक नौजवान तुमसे मिलना चाहता है. क्या वो अंदर आ सकता है? हाँ, पर उसे अपने गंदे जूते उतारने होंगे. जोर्ज, अपने जूते उतारो, और फिर पेपा को मिलने ट्री हाउस में जाओ. कौन है? जोर्ज? अब कौन है? मैं हूँ मामी पेग. क्या तुम्हारे पास महमानों के लिए जगा है? आपको सीक्रिट कोड बताना होगा. उसके बाद ही आप अंदर आ सकती है. अच्छा जी, और वो सीक्रिट कोड क्या है? मुझे आपके कान में बताना होगा. सीक्रिट कोड है डाडी का बड़ा पेट. ओ अच्छा. सीक्रिट कोड बताएए. डाडी का बड़ा पेट. नहीं जवाब. डाडी का बड़ा पेट. मुझे लगता है यह सीक्रेट कोड बहाती बखवास है ममी, आपको अंदर आने से पहले जूते उतारने होंगे हाँ, पेपा डाडी, आप भी अंदर आ सकते हैं सीक्रेट कोड बताएए, डाडी क्या मेरे लिए अलग सीक्रेट कोड हो सकता है नए नए तो ठीक है, डाडी का बड़ा पेट हाँ, जवाब, अब आप अंदर आ सकते हैं, डाडी अपने जूते उतारिये मुझे नहीं लगता, मैं तरवाजे से अंदर आ पाऊंगा क्यूंकि आपका पेट बहुत बड़ा है एक काम करते हैं, डाडी पिग उपर से जा सकते हैं पेपा, जॉर्ज, ममी पिग और डाडी पिग सभी ट्री हाउस में हैं दाडी मुझे ट्री हाउस बहुत पसंद है, मुझे कभी बाहर नहीं आना अच्छी बात है पेपा, क्या तुम्हें मेरे घर पर मुझसे मिलने नहीं आना नहीं, मुझे नहीं आना तो फिर, कुकीज जो मैंने घर पे बनाई हैं, वो हम दोनों ही खा लेते हैं कुकीज, दाडी पेग, ये रही तुम्हारे लिए कुकीज, पर अगर तुम्हें अंदर आना है, तो सीक्रेट कोड बताना होगा ये असान है, ताडी का बड़ा पेग, सही जवाब मुझे अब भी लगता है कि ये सीक्रेट कोड बड़ा बकवास है दल योजीओं पेभार उसका परिबार यूजीओं जा रहे हैं ताडी मुझेओं क्या होता है ऐसी जगा जिसमें बहुत पुरानी और दिलचस्प चीजीजे होती हैं आपसे भी पुरानी हाँ, मुझसे बहुत बहुत पुरानी ओ, बहुत ही पुरानी एक कमरे में राजा और रानियों की बहुत सारी चीज़े भरी पड़ी है मुझे राजा रानि का कमरा देखना है वहाँ और एक कमरा है जिसमें असली डाइनसौर है वो ताइनिस्टा हलो मामी पिग हलो मिस राबिट कितने टिकेट शाहिए आपको दो बड़े और दो बच्चे और एक डाइनसौर पैपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और रानियों की चीज़े हैं वाँ पर जोज को असली डाइनसौर देखना है रोना मद जोज इसके बाद हम जाइनसौर देखने जाएंगे पेपा, ये सारे चीज़े कई साल पहले रानी इस्तमाल करती थी ये है रानी की खास कुरसी, उसे सिंघासन कहते है बहुत सुन्दर है ये है रानी की ड्रेस कितनी प्यारी है देखो पेपा, ये है रानी का सोने का मुकुट वाव, बहुत सुन्दर है मामी रानी का टीवी कहा है पेपा उस समय टीवी नहीं होते थे टीवी नहीं थी पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे नहीं उस समय कम्प्यूटर भी नहीं थे वो दिन भर क्या करते थे मामी अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा? हाँ, और केक प्लीज अभी ला कर देती हूँ चलो अभी सब लोग आ रही हूँ डैरी डैरी, मैं हूँ रानी पेपा मुझसे बात करते हैं वक्त आपको जुक ना होगा ओ, मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबा और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैडी हूँ ये तो बड़ा मज़ेदार काम होगा अहाँ, बड़ा ही मज़ेदार काम है ये और ये कौन सा कमरा है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं दिख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसार है असल में पेपा, वो बहुत ही बड़ा है वाँ ये असली डाइनसार की हड्यां है डाइनसार जोर्ज खुद को डाइनसार समझ रहा है डाइनसार आ गया बचाओ, बचाओ डाइनसार का कमरा जोर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और लगता है डाडी पिक पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए वो कौन सा कमरा है ममी जिस कमरे में केक्स है डाडी पिक को पसंद है मीजियम का क्याफे चलो, आकर खा लो ओ हाँ ये सबसे अच्छा कमरा है गाडी की सफाई डाडी पिक पूरे परिवार को गाव में घुमाने ले जा रहे है चलो, चले, सब लोग तयार है तयार है हाँ डाडी पिक, हम तयार हैं पर गाडी तयार नहीं देखो कितनी गंदी है अँ इदनी गंदी नहीं है अंदर से देखो ज्यादा गंदी है शरार्ती गंदे डाड़ी शरार्ती गंदे डाड़ी जरा ये सब कच्रा तो देखिए अकबार वो मेरे है चोकलेट वो मेरे है मिस्टर डाइनसौर डाइनसौर गोमने जाने से पहले हमें गाड़ी साफ करनी चाहिए ओ, सही कह रही हो ममे पिग ममी, क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं? हाँ, अगर तुम्हें करनी हो तो तुले डाड़ी पिग गाड़ी धोने के लिए साबुन वाला गुनगुना पानी लाए डाड़ी पिग चट धो रहे है ममी पिग बॉनेट धो रही है पेपा दरवाजे धो रही है जॉज को खिड़किया धोनी है पर वो बहुत चोटा है बेचारा जॉज, मैं तुम्हारी मदद करती हूँ ओहो, जॉज ने अपना स्पांज मिट्टी के गड़े में गिरा दिया जॉज, तुम गाड़ी को दुबारा गंदा करे हो मैं मिट्टी को दो देती हूँ पेपा वो पानी गंदा है अफो, पेपा ने गंदा पानी पूरी गाड़ी के उपर फेंक दिया कोई बात नहीं, हम बगीचे के पाइप से उसे दो देते हैं हाँ, हाँ, क्या मैं पाइप पकड़ सकती हूँ पेपा ने पाइप पकड़ी और डाड़ी पिग ने पानी शुरू कर दिया पानी कहा है पानी कहा है पेपा, रुको सॉरी मामी डैडी पिग, प्लीज पानी बन कर दीजिये हाँ, हाँ, लो अभी किये देता हूँ हाँ, सब भी कए हाँ, चलो अप कार तो धुल गई हम सब भी धुल गए जाओ, अपने आपको सुखालो, मैं गाड़ी पॉलिश कर लेता हूँ बाद में मिलते हैं मिलते हैं बाद में गाड़ी पे कितनी अच्छे तरह से गाड़ी पॉलिश कर रहे हैं कि उसमें उनका चेहरा दिख रहा है कितना मज़ेदार चेहरा है न और भी मज़ेदार चेहरे यह तो पेपा और जॉड़ हैं और ममी पिग भी कितनी संदर चमकीली गाड़ी है न हाँ, मैं इन सारी चीजों में बहुत ही एक्सपर्ट हूँ चलो, आज मैं चलाओंगी क्या सब तयार हैं? तयार तो फिर चलते हैं उम्मीद करती हो कि तुम सब आज ये गाड़ी साफ रखोगे हाँ, ममी पेक हाँ, ममे पेक वाँ ममी, अब आपने गाड़ी फिर से गंदी कर दी हाँ, शरार्ती मम्मी केम्पिंग पेपा और उसका परिवार केम्पिंग के लिए जा रहे हैं उठे केम्पिंग बहुत पसंद है हम पहाँच गए हुरे! पेपा, चॉर्च, ये टेंट मैं छोटा था तब से मेरे पास है डाड़ी, आप इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे? शिंता मत करो पेपा, मैं कैम्पिंग में एक्सपर्ट हूँ ममे पेग, लकडियो पर टेंट लगाओ प्लीज देखा तुमने, कितना आसान है क्या ये खोंटे किसे काम के है? बेलकुल, मैं पेग्स के बारे में तो भूल ही गया पेग्स के सहारे, टेंट खड़ा हो गया हो गया ये टेंट थोड़ा छोटा लग रहा है जब मैं छोटा था तो ये बहुत बड़ा था लेकिन आप ये छोटा क्यू लग रहा है जोकि तब आप बच्चे थे और अब आप बड़े हो गए हो डाड़ी पेग और आपका पेट सबसे बड़ा हो गया है पेट से याद आया चलो खाना बनाते हैं आग जलाने के लिए हमें लकडिया जमा करनी होगी यिपी पेपा और जोच क्यामफायर के लिए लकडिया ठुणने में डाड़ी पिक्की मदद कर रहे हैं जोच मैं लकडिया उठाऊंगे और तुम इने पकड़ लेना लकडिया इकठा करने में मज़ा रहा है बहुत अच्छे इतनी काफी है बहुत अच्छा कैमफायर है अब जलाते हैं ये रही माचिस हमें माचिस की जरुरत नहीं है डाड़ी, माचिस के बगर कैसे जलाओगे मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ दो लकडियों को एक दूसरे पर घिस कर डाड़ी पिग कैमफायर जलाने के लिए दो लकडियां एक दूसरे पर घिस रही है अब कहा है डाड़ी थोड़ा सबर करो देखा कितना आसान है अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं प्रकृति के आवाजे सुनाई दे रही है ये कैसी आवाज है ये कीड़ों की चीची आवाज है ये किसकी आवाज थी वो उल्लू है देखो वहाँ पर वाँ और ये कैसी आवाज है ओ मुझे समझ नहीं आ रहा ये डारी के पेट की आवाज है मेरे पेट की आवाज प्रकृति की सबसे अच्छी आवाज है इसका मतलब खाने का वक्त हो गया मुझे टमाटर सुब बहुत पसंद है मुझे भी और अब सुनो डाडी पिक की एक और आवाज क्या चलो बच्चो टेंट के अंदर अब सोते हैं हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे ये तो बहुत चोटा सा है सब ठीक है जाओ तो अंदर चलो मामे पीग थोड़ी जगा दो मुझे डाडी आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं कोई बात नहीं वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है सबको गुड्णार्याइट पर नहीं पामी पिग पपार जोज टेंट में और डाडी पिग बाहर सो रहे हैं तारों के नीचे मुझे क्यम्पिंग बहुत पसंद है खुली हवा मैं तारों के नीचे सोना शायद ये आडीय कुछ खास नहीं था सुबा हो गई है टैडी, टैंक में बहुत अच्छा लगा और बहुत मजाया ओ, टैडी कहा है? टैडी पिक चले गए बेचारी टैडी पिक, बारिश की वज़े से उन्हें ठन लग रही होगी अब कहा है वो? ये कैसी आवाज है? ये तो खराटो की आवाज लग रही है टैडी पिक, क्या हुआ? टैडी आप ठीक है आप बिल्कुल ठीक हो, मुझे क्या होगा कैम्पिंग में तो मैं एक्सपर्ट हूँ मैं गारी में आकर सो गया पुट्टु टैडी पिक मुझे कैम्पिंग बहुत पसंद है बच्चे संभाला मुझे पिक और डैडी पिक शाम को घूमने जा रही है दाधी पिक और दादा पिक बच्चों को समभालने वाले है डाधी पिक, दादा पिक दादी एक, दादा एक Hello, मेरे प्यारे बच्चों. Hello! Peppa, George, चलो सोजाओ, जल्दी. Good night, मेरे छोटे पिगिज. Good night, सोजाओ, बच्चो. Good night, Mommy. Good night, Daddy. कितने प्यारे बच्चे हैं. अब जल्दी से सोजाओ. Yeah, Mommy. कितने अच्छे बच्चे हैं. Mommy पिग और Daddy पिग बाहर जाने के लिए तैयार हैं. Peppa और जोज कितने अच्छे हैं. Mommy पिग का कहना मान लिया और दोनों सो गए. इन बच्चों को समालना बहुत आसान है. George, George, क्या तुम जाग रहे हो? ये कैसी अजीब आवाजें? शायद हमें उपपर जाकर देख लेना चाहिए. Peppa, George, क्या तुम जाग रहे हो? लगता है दोनों गहरी नीन में सो रहे हैं. ओ, तो इसका मतलब वो शोर, पैपा और जॉज नहीं कर रहे थे. अब कुछ सुनाई नहीं दे रहा. मुझे लगता है वो गहरी नीन में सो गये हैं. चलो थोड़ी देर टीवी देख लेते हैं. गार्डनिंग. आज हम गुलाबों के बारे में बात करेंगे. मुझे गार्डनिंग के शोब बहुत पसंद हैं. केप्सकेट एक विशेश काटदार गुलाब है. उसकी कटाई करने के लिए, सबसे पहले उसका उपरी हिस्सा काटो. और फिर टहनिया काटो. दादा पेग. पेपा, जॉर्ज, तुम्हें तो अभी सोना चाहिए. जॉर्ज और मुझे नीन बिल्कुल नहीं आ रही. क्या हम आपके साथ टीवी देख सकते हैं? हाँ, क्यों नहीं, शायद थोड़ा टीवी देखकर तुम्हें नीन दा जाए. ये! आइसलेंड के गुला अप किसी ग्यानी गार्डनर के लिए बहुत माइने रखते हैं, पर ज्यादा तर वो ठंडी जगाओं पर पाये जाते हैं. ओ, ये शो तो बहुत ही बोरिंग है. दादा पिक, क्या हम वो खेल खेल सकते हैं, जिसमें आप इमें उच्छाल कर पकड़ते हो? ठीक है, पर दोनों को सिर्फ एक एक बार. ओ, तुम तो पहले से भारी हो गई हो. अब जॉर्ज की भारी हा? मेरी भारी. और उपर, और उपर. दादा पिक थोड़ी से थक गए हैं, बच्चों. तो दादी पिक, क्यों न हम पकड़ा-पकड़ी खेले? चलो दादी, आपकी बारी. नहीं पकड़ सकते आप. ममी पिक और दादी पिक घर वापस आ गए. हमारे छोटे पिगी सो रहे होंगे. हेलो, कोई जागरा है? हो हो हो, छोटे पिगी सो रहे हैं, और बड़े पिगेस भी. ममी पिक का बर्थडे आज ममी पिक का बर्थडे है. डादी पिग ने ममी पिक के लिए ब्रेकफस्ट बनाया है. हापी बर्ठधे, ममी पिक। पेप Alpha और ज्वार्ज ने ममी पिक के लिए बर्थडे कार्ट बनाया है. हापी बर्थडे, ममी. ओ, यह कितना प्यारा बर्थडे सर्प्राइज है. और भी बहुत सारे सप्राइजेस मिलेंगे, अपने बर्जे के ब्रिक्फ़स्ट का मज़ा ले लो, आराम सिखाओ यमी चुल्दी करो, हमें बाकिसारी तैयारी करनी है तैड़ी पिंग ने ममी पिंग के लिए बर्थडे केक बनाया है, अब हमें सिर्फ कैंडल्स लगाने है, एक, दो, मैं आ रही हूँ, ममी पिंग ने अपना बर्थडे ब्रिक्फ़स्ट खातम कर लिया, ममी आ रही है, ओ नहीं, हम अभी तयार नहीं है, कौन है, मैं हूँ ममी, क्या में अंदर आओं, नहीं, नहीं, आपर कुछ सीक्रे चल रहा है क्या, नहीं, कुछ भी तो नहीं, लेकिन तुम अंदर नहीं आ सकती, अच्छा, ममी पिग, तुम आराम से हॉल में जाकर बैठ क्यों नहीं जाती, यह अच्छा है, वैसे भी तुमारा बर्थडे है, ठी थांक यू पैपा, हमें उतनी केंडल्स जाहिए, जितनी मम्मी की उम्र है, एक, दो, तीन, ओ नहीं, हमारे पस उतनी केंडल्स नहीं है, तैदी, ममी कितने साल की है, मैं तुम्हारे कान में बताता हूँ, वाव, बहुत बड़ी है, हो, मुझे लगता है, तीन केंडल्स हो जाएंगी, ममी पिक का बर्थरे केक तैयार है, हुरे, हमें और कुछ ने बस अब हॉल की सजावट करनी है, हेलो ममी, ओ, आगे तुम लोग, मैं थोड़ी बोर हो रही थी, ममी, क्या आप गार्डन में एक वाक लेना चाहेंगी, क्या मेरे पास और कोई रास्ता है, नहीं ही ही हा, बाइ-बाइ ममी, अच्छा सा वाक लेना, हम आपको जल्डी बुला लेंगे, ठीक है, मैं तो भूली गई थी, कि बर्थे पर कितना काम करना पड़ता है, डाडी पिपपा और जॉज हॉल को सजा रही है, ही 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 ही, ही ही, ही हा, हमाज आ रहा है, हमाज आ रहा है हेपी बर्थ डे मम्मी पिग क्या तुम अंदर नहीं आ रही और मैं अभी अंदर नहीं आ सकती डारी पेपा और जॉर्ज मेरे बर्दे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे हैं अच्छी बात है बाद में मिलते हैं बाई ममी क्या आप अंदर आना चाहोगी हां बिलकुल आउंगी आखे बंद करो अपनी आखे बंद ही रखो ममी एह दू तीन अपनी आखे खोलो कितना प्यारा सप्राइज है ये चलो अब कैंडल्स बुजाओ और विश मांगो ममी ममी अपना गिफ्ट खोलो कैस करो इसमें क्या है मुझे नहीं पता तो खोलो और देखो ये तो बहुत ही खुबसूर अड्रेस है अब खुबसूरत हो ममी अब इससे पहन कर किसी अच्छी जगा पर जाना चाहिए ये क्या है दो टिकेट्स आज रात के फिल्म की चलो चलें तैंक यू ममी पिक को फिल्म देखना पसंद है मैं और दादी पिक बच्चों को घर पर समहल लेंगे कितना अच्छा बोदी है लगता है मैं दुनिया की सबसे लखी ममी हूं और खुबसूरत भी हिक्कप्स पेपा staff ममी और डैडी नाश्ता कर रहे हैं ये एक प्यारा सा सुहाना दिन है पेपा और जोरज गार्डन में खेलने के लिए जाना जाते हैं ममी क्या हम खेलने के लिए बाहर जाए तुम अपना नाश्ता खतम करके बाहर खेलने जा सकते हो जोज अपना JUICE इतनी जंदी मत पियो जोज ने अपना JUICE जल्दी से पी लिया और अब उसको हिचकिया लग गई है क्या अब हम जा सकते हैं मामी? नहीं जोज को हिचकिया और है लिकिन जोज के हिचकिया बंद हो गई मामी हो गई है ना जॉज ठीक है तुम बाहर खेलने जा सकते हो लेकिन जॉज का ध्यान रखना पैपा और जॉज को गार्डन में खेलना पसंद है जॉज मैं बॉल फैकने वाली हूँ फिर तुम उसे पकड़ना ठीक है जॉज लेना बंद करो जॉज अब तुम बॉल मेरी तरफ है को मैं उसे पकड़ूंगी जॉज ओडियर जॉज की हिच्कियों से खेल बिगड़ रहा है जॉज मैं जानती हूँ हिच्किया कैसे ठीक करनी है तुम वैसा करो जैसा मैं कहूँ अपने सिर को खुजाओ और पेट को रगड़ो बढ़िया अब तुम्हारी हिच्किया बंद हो गई पेपा ने हिच्कियों का जो इलाज किया उसने काम नहीं किया जॉज यह तुमने बेलकुल गलत किया मुझे हिच्किया ठीक करने का अच्छा तरीका आता है पहले एक तांग पर तीन बार उपर नीचे कुदो अब अपना हाथ हिलाओ उपर और नीचे और अपनी जीब बाहर निकालो और अब अपनी आखे बंद करो और तेजी से घूमो सिर्फ तीन बार पैबा के नए इलाज ने भी काम नहीं किया जोर्ज को अभी बी हिच्किया आ रही है मैं जानती हूँ हिच्कियों का इलाज बिमार पिगी को एक शौक दिया जाना चाहिए जोज मैं तुम्हें डराने वाली हूँ लेकिन तुम्हें याद रखना यह सिर्फ एक खेल है और इससे तुमारी हिचकिया बंद हो जाएंगी याद रखना यह सिर्फ डराने का खेल है तुम्हें जोज के साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए यह बहुत छोटा है माप करना ममी मैं जॉज की हिच्किया रोकने के कोशिश कर रही थी जॉज की हिच्किया बंध हो गई डेडी पे एक जूस के दो गिलास ले कराते हैं जॉज इस तरह पी होगे तो फिर से हिच्किया लग जाएंगे मैं उतनी छोटी नहीं हो जितना जॉज मैं अपना जूस बहुत जल्दी पी सकती हूँ मामी पे टिवी पर फिट रहने का प्रोग्राम देख रही है और एक और दो और तीन और चार, जुको, स्ट्रेच करो, जुको, स्ट्रेच करो, एक और दो, मुझे टीवी देखना पसंद है, क्या चल रहा है मुझे पेग, इस प्रोग्राम में तंदुरस रहने के लिए एक्सरसाइज दिखाते हैं, अच्छा है, मुझे कसरत की जरूरत मैं तो तंदुरस्त हूँ, आप तंदुरस नहीं लगते डाडी, आपका पेट थोड़ा बड़ा है, मैं तंदुरस्त हूँ, अभी साबिद करता हूँ, पहले क्या करके दिखाऊँ, अपने पेरों को हाथ लगाए, ऐसे, आसान है, डाडी, बहाना मत बनाए, कोशिश तो क मैं बहाना नहीं बना रहा पैपा, डाडी पिक सच मुझ अपनी पेरों के उंगलियों को हाथ नहीं लगा सकते, ओ डाडी, यह अच्छी बात नहीं है, मुझे थोड़ी कसरत कर लेनी चाहिए, जी डाडी करनी चाहिए, और वो में करूंगा, कल से, डाडी पिक, आपको पहले आपको थोड़े प्रेसप्स करने है, आसान है, एक, तो, शबबाश डाडी, अब मैं चाहती हूँ के आप सो करें, एक सो, हाँ, चलो बच्चों, खाना बनाने में मेरी मदद करूं, मैं भी करूंगा, नहीं डाडी, आपको सो प्रेसप्स करने है, एक, दो, मॉमी पिग, पेपा और जोज किचन में लंज बना रहे है, डाडी पिग अभी भी अपने प्रेसप्स कर रहे है, डाडी बहुत अच्छा कर रहे है, दस, हाँ, पर बहुत ज्यादा भी नहीं करना चाहिए, बारा, मैं जाकर देखते हूं, तेरा, चोदा, पन्दरा, सोला, सक्रा, डाडी पिग, आप चीटिंग कर रहे हैं, आपको प्रेसप्स करने थे, ओ, वो, वो, क्या है न, टीवी पर एक दिल्चस प्रोग्राम आ रहा था, ओ, शरारती डाडी, शायद डाडी को मेरी पुरानी एक्सरसाइज बाइक से ज्यादा फाइदा होगा, इस में मसा ह मैं साइकल भी चलाऊंगा, और साथ ही टीवी भी देखता रहूंगा, ये तो नामुमकिन है, ये साइकल बहुत शोर करती है, टीवी सुना ही नहीं दे रही, आपको कुछ फी करके तंदरुस्त होना ही है, आइडिया, आप मेरी साइकल इस्तमाल कीजिए, हाँ, और इसे आ और ये है गंटी, हाँ, हाँ, थैंक यू पेपा, मैं चानता हूँ, बाइबाइ, कितना आसान है, पिट रहने के लिए बहुत महनत करनी पड़ती है, अब मैं पिना पैडल मारे भी साइकल चला सकता हूँ, डैडी पिक बहुत तेज चला रहे है, मुझे अपनी स्पीड कम क करनी हो की, इसके ब्रेक्स पर लगी नहीं रहे, अब मुझे, डैडी पिक ने बहुत देर कर दी, ममी, डैडी कहा हूँगे, पेक्रमात करो पैपा, डैडी इतनी देर बहा है, मतलब उने जरूर मसा आ रहा होगा, अवा, अवा, डैडी, अब कहा गय थे, मैं पहाडी में बहुत तेजी से नीचे गया था, और फिर मुझे साइकल को इतने उपर तक वापस लाना पड़ा, ओ, बेचारे डैडी पेग, पर मेरी एक्सराइज तो हो गई ना, हाँ, आज के लिए, क्या मतलब है तुम्हारा, कल फिर आपको करनी होगी, क्या डैडी, अगर तंदरस्त हो ना है तो रोज एक्सराइज करनी पड़ेगी, और और कोई बात नहीं, डैडी, मैं आपसे एक्सराइज कर वाऊंगी, हाँ, वो तू मुझे पाता है, हाँ, हाँ लंच पेपा और जॉज दादी और दादा पिक के घर लंच पर आए हैं दादी पिक दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों खाने के लिए बगीचे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक देडी लो पेपा जॉज यह दादा पिक का सबजियों का बगीचा यह सारी सबजिया उन्होंने खोद उगाई हैं यह क्या है दाइनोसौर एक डाइनोसौर चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजियां चुनते हैं पेपा तुम्हें टमाटर पसंद है जी दादा पेग जॉज क्या तुम्हें टमाटर पसंद है ना जॉज को टमाटर पसंद नहीं है तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद है जी दादा पेग ना जॉज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं ओफो मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जॉज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसंद है यक जॉज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जॉज तुम्हें कौन सी सबजी पसंद है चोकलेट केक पुट तु जॉज जॉज चोकलेट केक कोई सबजी थोड़ी है सबजियों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शायद जॉज को वो पसंद आएंगी वाँ बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पहले इन्हें अच्छे से दूना होगा पैपा और जॉज दादी पिग की सबजिया धोने में मदब कर रहे हैं पस अब दूना बहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया दादा पिग, सबको लंच पे बुलाईए लंच दादी पिग ने खाने में पिज़ा बनाया है और ये रहा सलाद दादा की टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ खाना शुरू करो जॉज ने अपना पिज़ा खाया पर जॉज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं ओ जॉज, क्या तुम्हें सलाद पसंद नहीं? नहीं जॉज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खाकर तो देखो याक जॉज, ये खीरा है दादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है याक सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खालो, बहुत ही स्वादिष्ट है ओहो, रो नहीं जॉज देखो, मैं क्या बनाता हूँ अब ये बन गया है डाइनसौर डाइनसौर जॉज को डाइनसौर बहुत पसंद है जॉज, टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश, जॉज थोड़ा और लोगे, जॉज बढ़ गया जॉज, क्या तुम और टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जॉज का पेट भर गया है जॉज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते जॉज और कुछ भी नहीं खा सकता ओ तो तुम ये चोकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते चोकलेट केक वावाव लगता है जॉर्ज को दोबारा भूक लग गई बैले क्लास पेपा अपनी पहली बैले की क्लास में जा रही है ये है माडम गजेल बैले की टीचर तो तुम हो छोटी पेपा मैं हूँ माडम गजेल हेलो माडम कितनी प्यारी हो तुम तुम्हारा इस बैले क्लास में तेह दिल से सवागत है मैं तुमें बाद में लेने आऊँगी मजे से सीखो ये रहे पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शीप, डानी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पोनी बच्चो, आज एक नई स्टूडिंट आई है पेपा पिग जाओ पेपा, अपने दोस्तों से मिलो हेलो दोस्तो हेलो पेपा हम शुरू करेंगे डेमी फलिये से अब एक छोटा जम्प पटी जित है नजाकत और संदर्ता से पटी जित है नजाकत और संदर्ता पटी जित है नजाकत और संदर्ता पैले की क्लास बहुत मज़ेदार है अपने हाथ उपर उठाओ ऐसा सोचो कि तुम्हे खूब सूरत हांस हो और तुम्हे क्या लगता है हंस कैसी आवाज करेगा पैपा को नाचना बहुत पसंद है मामी मामी हम सबने हंसो की तरह डांस किया पैपा ने बहुत अच्छा किया मैंने बहुत नजाकत से और संदर्ता से डांस किया शाबाश मैं आपको दिखाऊं मैंने कैसे डांस किया पहले घर चलते हैं फिर तुम डाडी पिक को और जॉज को और मुझे दिखाना बाइ बाइ पैपा और ममी पे घर आ गए हैं डाडी जॉज मैं आपको दिखाऊंगी बैले कैसे करते हैं क्या वो मुश्किल है मेरे लिए तो बहुत आसान था पर आपके लिए जॉज और ममी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा पहले हमें चाहिए म्यूजिक गुट अब जॉज, डाडी और ममी आप वैसा कीजे जैसा मैं करती हूँ माडम गजेल ने मज़ेदार शब्द बोले पर असल में सिर्व गुटनों को मोडना होता है और जॉप करना है पटी शित डाडी आपको वो शब्द पता है क्योंकि मामी पिक और में बैले करते थे साफधानी से डाडी पिक हाहा हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैटडर मुझे शायर ठीक से याद नहीं रहा पुद्द डाडी पेग शायद हमें पेपा को ही बैले करते देखना चाहिए हाहा मैं उसमें सबसे अची हूँ मैं खुबसूरत हंस हूँ हाहा हाहा हाह हाह प्रिंसेस रात हो चुकी है पेपा और जॉज सोने जा रहे है गुद नाइट पेपा और जॉज मामी डैडी बोलो पेपा मुझे नीन नहीं आ रही है क्या आप मुझे कहानी सुनाओगे पर शायद जॉज को नीन दा रही है और उसे कहानी नहीं सुननी जॉज क्या तुम्हें कहानी सुननी है? हाँ बोलो ठीक है मैं तुम्हें सिर्फ एक कहानी सुनाओगा अगर डैडी पिग ने तुम्हें कहानी सुनाई तो प्रॉमिस करो कि तुम दोनों सो जाओगे हम प्रॉमिस करते हैं हम्, तो आज में तुम्हें स्लीपी प्रिंसेस की कहानी सुनाओंगा क्या ये कच्छी कहानी है? लगता है बोरिंग है बोरिंग नहीं, बल्कि बहुत अच्छी है क्या उसमें छोटी सी राजकुमारी है? पैपा, अगर तुम बाती करती रहोगी, तो डारी पे कहानी कैसे सुनाएंगे? सॉरी मामी, क्या कहानी में छोटी सी राजकुमारी है डारी? हाँ, कहानी में छोटी राजकुमारी है हम, एक स्लीपी प्रिंसेस बहुत पहले की बात है एक महल में एक छोटी राज़कुमारी रहती थी और उसे कहते थे Sleepy Princess टैड़ी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये मैं बाद में बताऊंगा क्या Sleepy Princess बहुत सुन्दर थी? हाँ, बहुत सुन्दर उसे अपने आपको आईने में देखना बहुत पसंद था ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ उस महल में और कौन-कौन रहता था? अब, वहाँ अब उस महल में रहते थे एक छोटा सा फ्रेंस क्वीन ममी और केंग डाड़ी बिल्कुल, वो सभी साथ रहते थे एक डाड़ी कभी पेत बड़ा था? बिल्कुल नहीं। वो तो हैंसम थे मेरी तरह और हाँ, वहां पर एक ड्रैगन भी था डाstillसार डाइनसोर?ठोर अरे हाँ, वो ड्रैगन नहіч था वो डाइनसओर था बाहर एक बड़ा भयांकर डाइनसोर था वहाव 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 शाहब वह डाइनसोर इतना भी बयानक नहीं था, हैना, डाइडीपेग? सौरी, चोर्ज नहीं, वह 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 बहुत दयालू था वह सिर्फ खास खाता था डाइडीपेग Oops, सरी, मैं पे डाइनसोर बन गया ताड़ी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे? वही तो बता रहा हूं. वो क्या हुआ? शाम हो गई. तारे और चान दिखने लगे और सब को बहुत मींद आने लगे. पर सबसे ज्यादा मींद स्लीपी प्रिंसेस को आई. पेपा, नेंग आ रही है. नहीं, डाड़ी. मुझे बिल्कुल नेंग आ रही. पर किसी को आ गई है. जोर्ज, उठो भी. कहानी कहान सुनना है कि नहीं? पेपा को तो नेंग नहीं आ रही होगी, पर स्लीपी प्रिंसेस सो गई थी. सारा दिन आइने में देखकर, वो पूरी थरा से ठक गई थी. चलो, तुम्हें बिस्तर पर सुलाता हूं. और फिर इस तरह से स्लीपी प्रिंसेस गहरी नेंद सो गई. कहाने के लिए थैंक यू, किंग डाड़ी. और हमारे चोटे प्रिंस और प्रिंसेस को भी बड़ा मजाया. मेरे बहन, क्लोई. पेपा और जॉर्ज बगीचे में खेल रहे हैं. मेरी तरह पैको. तुमने बहुत जोर से बॉल पैका, जॉर्ज. तो रूल के हिसाब से मैं जीत गई. अब मेरी बारी. मैं फिर से जीती. पैपा, जॉर्ज, आज तुम्हारी बड़ी बहन क्लोई हमसे मिलने आ रही है. यिपी, क्लोई. जॉर्ज, क्लोई मेरी जैसे बड़ी लड़की है. तो अगर वो तुम्हें चोटा समझ कर तुम्हारे साथ ना खेले तो बुरा मत मानना. मुझे यकीन है क्लोई तुम दोनों के साथ खेलेगी. क्लोई आ गई, ये! आंटी पिग दिन बिताने के लिए क्लोई को पैपा के घर लाई है. क्लोई पैपा और जॉर्ज की कजिन बहन है. क्लोई पैपा और जॉर्ज से थोड़ी बड़ी है. हेलो, क्लोई! ये तो चोटे बच्चो का खेल है. ओ, हम ये खेलते हैं क्योंकि जॉर्ज को ये खेल पसंद है. ठीक है, जॉर्ज के लिए खेलते हैं. तो फिर तुम असली रूल्स के साथ खेलती हो या फिर वो बच्चो वाले रूल्स के साथ? असली रूल्स के साथ. मैं शुरू करती हूँ, पकड़ने की बारी तुम्हारी, हिम्मत है तो पकड़ कर दिखाओ पेपा को, क्लोई और जॉज को पकड़ना है पकड़ सको तो पकड़ लो जॉज, मैं तुम्हें असानी से पकड़ सकती हूँ, तुम कितने छोटे हो ये गलत है, तुम जॉज की मदद कर रहे हो क्योंकि वो बहुत छोटा है, क्या मैं तुम्हारी भी मदद करूँ नहीं, मुझे मदद की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारी तरह बड़ी हूँ तो फिर चलो पेपा, हमें पकड़ कर दिखाओ तुम नहीं पकड़ पाओगी, चलो पकड़ो हमें ये बहुत ही बकवास गेम है, कुछ और खेल सकते हैं ठीक है, मैं बड़े बच्चों के लिए एक अच्छा गेम जानती हूँ उसका नाम है चतुर लोम्डी चतुर लोम्डी, मुझे खेलना है चतुर लोम्डी कैसे खेलते हैं? एक खेलाडी होगा चतुर लोम्डी और दूसरे उस पर छपट पड़ेंगे मुझे, मुझे, मुझे बनना है चतुर लोम्डी पेपा है चतुर लोम्डी जब उसका ध्यान नहीं होगा तब दूसरे उस पर चुपके से छपट पड़ेंगे पर अगर पैपा ने मुड़कर किसी को हिलते हुए देखा तो उन्हें दुबारा पीछे से शुरुवात करनी होगी जो आज मैंने तुम्हें हिलते हुए देखा पहले से शुरू करो बिना हिले रहना होगा पैपा मैंने तुम्हें हिलते हुए देखा फिर से शुरू करो यह गलत है तुमने बहुत देर तक देखा रूल के हिसाब से मैं जितनी देर चाहूं देख सकती हूं दुबारा शुरू करो जोर्ज जीत गया क्या हम कोई और खेल खेले हाँ पर वो बड़ो का गेम होगा तो ही मैं बताती हूँ मेरा फेवरिट गेम खेलते है वो बड़ो का ही खेल है जोर्ज क्या तुम्हें पैपा की फेवरिट गेम पता है पेपा का फेवरेट गेम है मिट्टी के गड़ों में उपर नीचे कूदना जोर्ज अगर तुम्हें गड़ों में कूदना है तो तुम्हें जूते पहनने होंगे ये लो मैं तुम्हारे लिए भी जूते लाई हूँ क्लोई मिट्टी के गड़ों में कूदने के लिए मैं बहुत बड़ी हूँ ओ, मैं भी जोर्ज को मिट्टी के गड़ों में कूदना बहुत पसंद है असल में पैपा को गड़ों में कूदना बहुत पसंद है पर उसे क्लोई को दिखाना है कि वो बच्ची नहीं रही मैं देख रहा हूँ कोई गड़ों में कूद रहा है ममी पिग और डाडी पिग को भी मिट्टी को गड़ों में कूदना बहुत पसंद है ये मज़ेदार दिख रहा है हाँ, वो तो है शायद ऐसा कोई रूल है जिसके मताबिक बड़ी लड़्या भी मिट्टी के गड़ों में कूद सकती है हाँ, ये अच्छा रूल है चलो रेस लगाए चलो रेस लगाए पैपा और क्लोई को मिट्टी के गड़ों में कूदना बहुत पसंद है सब को मिट्टी के गढ़्धु में उपर नीचे कूजना पसंद है, बड़ी लड़कियों को भी तब यह ठीक नहीं ममी और डाडी पिग ने अभी-अभी पेपा और जॉज के लिए नाश्ता बनाया है नाश्ता तैयार है पेपा के चहरे पर लाल दाने निकलाए है मामी, मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा, तुम बिमार लग रही हो चिंता मत करो, मैं डॉक्टर ब्राउन बेर को बुलाता हूँ डॉक्टर ब्राउन बेर बोल रहा हूँ पेपा की तब्य ठीक नहीं है, उसके चेहरे पर लाल दाने निकल आए है, पेपा को आराम करने दो, मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूं, पेपा को चेक करने, डॉक्टर ब्राउन बेर आए है, हेलो बेटा पेपा, कैसी तब्यत है तुम्हारी, मुझे ठीक नहीं अपनी जबान जरा बाहर निकालो, हम, डरने की कोई ज़रूरत नहीं, पेपा को तो सर्फ रैशेज आए है, मुझे दवाई की ज़रूरत है, रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे, पर अगर तुम चाहती हो, तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूं, हाँ, यही बहादुन लड़की हो तुम, तुमने दवाई बहुत अच्छे से ली, पेपा को आराम करना चाहिए, उसकी तबियत के बारे में मैं बाद में फोन करके पूछूंगा, पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं, हाँ, हाँ, ज़रूर आ सकते हैं, यह रैशेज फैलेंगी नह ने यह भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोग आ सकते हैं, क्या सूजी शीप मुझसे मिलने आ सकती है, सूजी शीप, पेपा की बेस्ट फ्रेंड है, मैं उसकी ममी को फोन करती हूँ, हेलो मिसस पेग, पेपा सूजी से बात करना चाहती है, हेलो सूजी, हेलो पेपा, मेरी तब ब्राउन बेर आये थे उन्होंने कहा मेरी तबियत ठीक नहीं है पर मैं बहुत बहादुर हूँ तो तुम सचमुच बीमार हो हाँ हाँ मैं जूट नहीं बोल रही मुझे बिस्दर में ही रहना है डॉक्टर ब्राउन बेर ने मुझे बहुत ही गंदी और कडवी दवाई दी मैं तुम्हें देखने आरही हूं मैं नर्सवाले कप्रें कर आती हूँ सूजी शीप से मिलने आई है सूजी अपने नर्सवाले कप्रें है जला और रबेका रबिद भी साथना आए है हेलो, पेपा हेलो तुम कैसे हो पेपा? मेरी तब्या ठीक नहीं है, सूजी मुझे बिस्तर पर लेटे रहना है तुमें ठीक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तुम मेरे लिए संत्रे का जूस ला सकती हो ठीक है लगता है कि पेपा को बड़ा मज़ा रहा है तैंक यू सूजी अभी कुछ ठीक लग रहा है हाँ थोड़ा सा टानी मेरी ममी से पूछो क्या मैं आइस क्रीम खा सकती हूँ और रिबेका क्या तुम बगीचे से मेरे लिए फूल ला सकती हो पेपा ठीक हुई या नहीं ये देखने के लिए डॉक्टर ब्राउन बैर आए है अरे वाँ नर्स तो पहले से ही पहुच गई तो बताओ मरीज कैसा है मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो बस ऐसी ही अच्छा जी तो क्या मैं उसे देख सकता हूँ हाँ प्लीज हरे वाँ रैश इस गायब हो गए है तुम तब बिलकुल ठीक हो गई क्या मैं थोड़ी भी बिमार नहीं हूँ अब कैसा लग रहा है मुझे लगता है और थोड़ी देर लेटे रहना चाहिए मुझे इस बॉल के साथ बगीचे में जाकर खेलना है कौन आएगा मेरे साथ मैं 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 भी अरे ये क्या तुम तो बिलकुल ठीक हो गई ड्रेसिंग अप और mascul जाज ममी और डैडी के बैडरूम में खेल रहे ये क्या चीज है पैपा पूराने कपड़ों का एक बाक्स मिलता है वाँव ये डैडी का है और ये ममी की ड्रेस है जो छलो तयार होते और ममी डैडी बनकर खेलते है यह है डारी का हाथ और यह है डारी का कोट हलो डारी पिग अब मेरी बारी है यह मुमी की ज्रेस है और यह मुमी का हाथ है डारी पिग आपके जूते कहां है और अब मुझे भी जूते चाहिए अब मुझे सुन्दर लगना है ममी की तर है पैपा को ममी का मेक अप बॉक्स मिल गया पहले थोड़ा पाउडर बहुत प्यारी अब थोड़ी लिपस्टिक कितनी प्यारी ममी पिग है आव चले डारी पिग ये काम पर जाने का समय है ममी पिग अपने कंप्यूटर पर काम कर रही है हेलो पैपा हेलो जॉज जरा माफ कीजिये पैपा मैं तो हेलो कह रही थी मैं पैपा पिग नहीं हूँ मैं हूँ ममी पिग ओ हां बिलकुल हेलो ममी पिग हेलो और ये है डैडी पिग जोज और आपको भी हलो डैडी पिग एक्स्क्यूज मी मुझे बहुत काम करना है हेलो हां ऐसा करो वैसा करो जैसा चाहे वैसा करो गुडबाई पैपा को ममी पिग बनकर मजा आ रहा है लेकिन जोज बोर हो रहा है माफ करना डैडी पिग बस बूरा होने वाला है लो हो गया चलो डैडी पिग ये आपके काम का समय है गुडबाई मामी पिग और डैडी पिगूड़ी बढ़ Fair डैड़ी पिग गार्डन में खुदाई कर रहे हैं मैं पेपा नहीं हूँ मैं ममी पिग हूँ और यह डाड़ी पिग है डाड़ी पिग यहाँ कुछ काम करने आए हैं आप बहुत अच्छे हैं डैड़ी पिग थोड़ा ध्यान रखना ये बहुत गहरा गड़्डा है उम्मीदे आप अपने अच्छे कपड़े पहन कर खुदाई नहीं कर रहे हैं डाडी पिग मैं भी खुदाई करना चाहती हूँ सब के लिए आइस क्रीम आइस क्रीम पेपा जोच तुम्हें खाने से पहले ये गंदे कपड़े उतार देने चाहिए मैं हूँ ममी पेग और ये है डाडी पेग तुम्हें यकीन है तो तो पेपा और जोच कहा है हम नहीं जानते ये दुख की बात है क्योंकि मैं उनकी मन पसंद आइस क्रीम यहां लाए हूँ अगर वो यहां नहीं है तो हम यहां है पेपा जोच तुम यहां हो हां ममी हम आपर डाडी बनकर खेल रहे थे तुमने सच में हमें बुद्धू बनाया झाल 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 झाल